मांझी द माउंटेन फिल्म आपने देखी होगी और उसमें यह डायलॉग भी सुना होगा कि जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं। ठीक उसी प्रकार इस वक्त की जो राजनीति है वो नजर आ रही है। आपको बता दें कि 2020 विधानसभा चुनाव के वक्त Nitish Kumar के खिलाफ जो है वो Chirag Paswan ने मोर्चा खोला था और जहां-जहां Nitish Kumar ने कैंडिडेट खड़े किए थे वहां Chirag Paswan ने अपना कैंडिडेट चुन-चुन कर खड़े किया था। और उसके बाद जो है मुख्यमंत्री Nitish Kumar की जो पार्टी है जेडीयू, वो 43 सीट पर सिमट कर रह गई, जिसके बाद मुख्यमंत्री Nitish Kumar को काफी गुस्सा भी आया। लेकिन जिस तरह से बात कर ले कि चुनाव के बाद ऑपरेशन लोजपा का शुरुआत हो गया, धीरे-धीरे लोजपा से जिस तरह से बात करें टूट की शुरुआत हो गई। पहले लोजपा में जो कार्यकर्ता थे वो अलग हुए, जो कुछ नेता थे वो अलग हुए, लेकिन अब सांसदों की बारी आ गई है। जिस तरह से बात कर ले कि जेडीयू के जो दो नेता हैं वो इस ऑपरेशन में शामिल हैं, सांसद ललन सिंह और जिस तरह से एक महेश्वर हजारी की बात जो है उनकी आई सामने आई है और वो दोनों मिलकर जो सांसद का ऑपरेशन है लोजपा ऑपरेशन वो किया है। आपको विस्तार से बताते हैं कि पूरी बात क्या है। CM Nitish Kumar ने लोजपा को तोड़ने का प्लान बनाया। उन्होंने ऑपरेशन लोजपा क्लीन चलाया। इसके लिए चरणबद्ध तरीके से लोजपा की कमजोर कड़ी से लेकर मजबूत कड़ी तक को तोड़ दिया। बात विधानसभा चुनाव से पहले ही शुरू हुई थी। bihar में एनडीए एक साथ मिलकर चुनाव लड़ने की तैयारी कर रही थी, लेकिन लोजपा के नए राष्ट्रीय अध्यक्ष बने Chirag Paswan ने दूसरा रास्ता अख्तियार कर लिया था। वह बीजेपी के साथ तो थे, लेकिन Nitish Kumar के खिलाफत कर रहे थे। ऐसे में जब एनडीए का सीट बंटवारा हो रहा था तो उसमें लोजपा ने ऐसी मांग रख दी कि जिसे पूरा करना एनडीए के लिए मुमकिन नहीं था। फिर एनडीए के दोनों घटक दल ने मिलकर आपस में सीटों का बंटवारा कर लिया, जिसमें हम और वीआईपी भी शामिल हो गए। Chirag Paswan ने विधानसभा चुनाव में Nitish Kumar की जमकर खिलाफत की, यहां तक कि Nitish Kumar के जेल भेजने तक की बात कह दी। इन सभी बातों को लेकर Nitish Kumar का गुस्सा सातवें आसमान पर था, लेकिन इससे राजनीतिक मजबूरी कहें या फिर वक्त का इंतजार, Nitish Kumar ने लोजपा को तहस नहस कर दिया। bihar विधानसभा चुनाव 2020 में लोजपा ने अपने 135 उम्मीदवार मैदान में उतारे थे। Chirag Paswan ने चुन चुन कर उन जगहों पर उम्मीदवार उतारे जहां जेडीयू के कैंडिडेट मजबूत स्थिति में थे। ऐसे हालात में जब चुनाव परिणाम आया तो जेडीयू महज 43 सीटों पर सिमट गई। इससे Nitish Kumar का गुस्सा और भड़क गया। जेडीयू विधानसभा में तीसरे नंबर की पार्टी बनकर रह गई। हालांकि बीजेपी, जेडीयू, हम और वीआईपी को मिलाकर एनडीए बहुमत में आ गया और Nitish Kumar मुख्यमंत्री बन गए।
तब जेडीयू ने साफ तौर पर यह कहा कि उनके 36 उम्मीदवार सिर्फ लोजपा की वजह से हारे हैं। हालांकि Chirag Paswan ने कोई चमत्कारिक बढ़त हासिल नहीं की, महज एक सीट पर ही सिमट गए, लेकिन Nitish Kumar को नुकसान भरपूर कर दिया। विधानसभा चुनाव के रिजल्ट के बाद Nitish Kumar ने ऑपरेशन लोजपा क्लीन शुरुआत कर दी। CM Nitish Kumar चुनाव के कुछ ही दिन बाद लोजपा के एकमात्र विधायक राजकुमार को अपने साथ मिला लिया था। इसके बाद कोरोना महामारी में यह ऑपरेशन रुक गया था, लेकिन जैसे ही bihar का लॉकडाउन खुला, ऑपरेशन लोजपा क्लीन एक्टिव हो गया। सांसद ललन सिंह ने लोजपा के सबसे मजबूत कड़ी पशुपति पारस को अपने साथ मिला लिया। उसके बाद विधानसभा के उपाध्यक्ष महेश्वर हजारी ने महबूल महबूब अली कैसर सहित दूसरे नेताओं से संपर्क साधा और अपने पक्ष में किया। लोजपा से जेडीयू में आए कद्दावर नेता ने चिराग के चचेरे भाई प्रिंस के बीच दरार डाल दी और लोजपा के पांचों सांसद बगावती हो गए। Chirag Paswan के अलावा उनके कुनबे में कोई भी संसदीय व्यक्ति नहीं रहा। आपको बता दें आपको बताते चले कि लोजपा की एकमात्र एमएलसी सुशांत सिंह की राजपूत की भाभी और मंत्री नीरज सिंह बबलू की पत्नी नूतन सिंह ने पहले ही बीजेपी का दामन थाम लिया था। वहीं इस पूरे मामले पर जेडीयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष आरजीपी आरसीपी सिंह ने कहा कि bihar में सब कुछ ठीक ठाक चल रहा था, लेकिन Chirag Paswan ने सारा गेम बिगाड़ दिया। एनडीए में किसी की मनमानी नहीं चलेगी। चिराग की मनमानी की वजह से उनके नेताओं ने साथ छोड़ दिया। चिराग पर तंज कसते हुए उन्होंने कहा कि जो जैसा बोएगा वो वैसा ही पाएगा। तो मुख्यमंत्री का गुस्सा जो है चुनाव के वक्त वक्त से ही सातवें आसमान पर था, लेकिन जब रिजल्ट आया तो उनका गुस्सा और बढ़ गया। उसके बाद जो है वो उन्होंने ऑपरेशन लोजपा को क्लीन करने की जिस तरह से बात कर रहे थे, लोजपा क्लीन ऑपरेशन चला और लोजपा को पूरी तरह से खाली कर दिया गया। और आज आरसीपी सिंह का बयान भी सामने आया, जब Chirag Paswan को यह लेकर यह सवाल किया गया था कि Chirag Paswan के जो पांच सांसद हैं वो उन्हें छोड़कर चले गए। हालांकि आरसीपी सिंह ने कहा कि एनडीए में सब कुछ ठीक चल रहा था, लेकिन Chirag Paswan ने मनमानी करनी चाहिए, इसलिए एनडीए से उन्हें साइड किया गया और जेडीयू बीजेपी जो दो पार्टी थी आपस में सीटें बांट ली। लेकिन उसके बाद जो नतीजा निकलकर सामने आया, जेडीयू 43 सीट पर सिमट कर रह गई। उसके बाद मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने जो लोजपा क्लीन है वो ऑपरेशन चलाया और आरसीपी सिंह का बयान यह रहा कि जो बोएगा वही पाएगा। और भी अपडेट्स देंगे, बने news4Nation के साथ। नमस्कार।